किसी ने बहुत खूब लिखा है कि अगर कोई व्यक्ति दूर रहकर भी आपको अपने पास महसूस होता है तो इसका मतलब उसका संबंध आपकी आत्मा से जोड़ा हुआ है उसे अपने से दूर मत कभी जाने दीचेगा नमश्का, मैंहूप subur प्रीत कमल और मेरे चानल पर फिस्थे आपका सुगत है आज है वीकेंट पिरवारी है एक कहानी की तो आज की एक कहानी कुछ अलग है ये तीन अलग-अलग जिंदगियों के कहानी है जिसमें की पहली कहानी मेंating फिर यह विववत Г,... मैच था जिसमें कि उसने बहुत अच्छे से खेला बहुत अच्छे खेल का प्रदर्शन किया और जिसके वज़े से उसे फ्लैर आफ ते मैच का अवार्ड भी मिला लेकिन इस सब के बावजूद उनकी टीम के जीतने के बावजूद वो लड़का बहुत दुखी था क्योंकि उसके मामा उसके पास नहीं पहुंच पाए थे उसके इस इंपॉर्टन्ट दिन पर शी बिजी समवेर और जिसकी वज़ा से वो उसके पास नहीं आपाया और जब उसमाच के खातम होने के बाद वो उसको स्कूल से लेने के लिए उसके पहुंचे तो उन्होंने बहुत से अपालोजी सीख की बहुत उसको सॉरी बोला उसे कहा कि उसके उनकी ऑफिस में बहुत सादा काम था इसकी वज़ा से वो लेट हो गए लेकिन उसको बच्चे के कि उसे लग रहा था कि बहुत देर हो गया उसने भामा से बात नहीं किया लेकिन उसका गुसा था उसके जो प्यार पर थोड़ा हावी हो गया था दूसरी कहानी है वो है दोस्तों की जिसमें एक दोस्त ने अपनी कुछ खुशी को सलिब्रेट करने के लिए अपने दूसरे दोस्त को डिनर पार्टी पर इनवाइट किया और लेकिन एक या दो घंटे वेच करने के बावजूद जो दूसरा दोस्त था वो पहुंच नहीं पाया और जब वो cd दियाए जबठ व को चुकी थी बहुत दोस्त को कि मेरी जो ट्राफिक थी वो बहुत दोर से आना था यह जगऺ है बहुत दूर जाए शचे में कि लेत हो गया रहा दिए लेकिन वह दूसरा दोस्त नहीं माना और वहांसे उठकर चला गया अपने हिक अच्छा गया बात इसे बहुत से हफ़तों तक मेसेज़ेら कायं थिए लेकिन अपने गुससे ने कहीं अपना रिसेग में राइप और अपने कुछ से को कायम रखा जो तीसरी काहानी है वो है एक कापल की जसमें एक फ्यान्स अपने दूसरे फ्यान्स के लिए जिनकी इंगेजमेंट हो चूकी होती है वो दूसरे के लिए उसने प्रपरेशन की फ्लावर्स, केक वगएरा रड़ी किया अपनी इंगेजमेंट अनिवर्सिटी पर पर दूसरे फ्यान्स वो भूल चुका था उसके बारे में उसे याद ही नहीं था वो रेडी नहीं था और इस चीज़ के लिए उसने बहुत जादा माफी मांगी अपने फ्यान्स से कि मुझे माफ कर दो मैं बूल गया अगली बार से ऐसा नहीं होगा तुम्हारे ले गिफ्ट चॉकिन सब कुछ लेकर आऊंगा प्लीज फोगिव मी लेकिन बहुत से महीने बीट गए और ये गुसा ये इगो रिष्टों से जादा लोगों की लाइफ में जब माइने रखती है तो ऐसा ही होता है उनकी बहुत जादा अपॉलजी के बाद भी उस फ्यान्स ने उसे बात नहीं की उसके साथ अपनी जो ल लोग जिन्हें ये तीनों इगनोर कर रहे थे यानि की छोटे से लड़के की मा जो दोस लेट आया था वो दोस और जो अपनी एनवर्सरी भूल गया था वो लड़का वो तीनों एक बस में एकठे ट्रावल कर रहे थे और उस पस का एकसिडन हो जाता है और वो तीनों जान तोका था जिसके फ्रेंड की इस कार बस एकसिडन में मौत होई थी उसकी फ्रेंड के मामा ने उसको बताया फोन करके या पका दोस्त अब इस द्विया मेें नहीं है और फ्रेंद ने टीवी पर यूस मैं यी बेखा की एक बस एकसिडन तोसिए बात की ज़ख ними हो तो यह जो तीन अलग-अलग कहानिया है यह शायद हमारी जिंदगियों से बहुत जादा जुड़ी हुई है क्योंकि इन कहानियों का कनेक्शन हमारे साथ बहुत जादा है क्योंकि हमारी लाइफ में भी कई बार ऐसे लोग ऐसे घृतनाएं होती है ऐसे लोग हमारे साथ होते जहां पे किसी situation के अंदर हम अपने प्यारे रिष्टों को नीचे आँखते हैं, कम आखते हैं और अपनी ego को अपनी जो गुसा है हमारा उसे हम ज्यादा माइने देते हैं और इस तरह की situation में, इस तरह की condition में कई बार हमारे रिष्टे हम से बहुत दूर हो जाते हैं तो मैं तो आप लोगों को यही एडवाइस करूगी या इस कहानी से हमें यही सीखना चाहिए कि अपने प्रियरजनों से अपने प्यारे प्यारों से प्यारे लोगों से जो आपके आसपास है जो आपके रिष्टें हैं उनसे कभी भी दूर नहीं रहना चाहिए अगर उनसे क करो पाठा को अपनी लाइव से निकाल दीजिए उसे छोड़ दीजिए और अगर आपकी लाइव में, आज यदो च 5 ही तो प्लीज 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 अपने प्लीज अपने अन प्यारों के पास अपने उस दोस्तいいजे प्लीजिया प्लीज आपको फोलिए है और र bad चेंके बहुत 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 प्यार करते हैं क्योंकि गश्क भाइवसे ले से ऑथ करने पूले उने के आप कि आज रहे पहुत से कितना प्यार करते हैं तो अगर मेरे कहानी आपको पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि आपकी क्या कहानी है आप इस कहानी से कैसे अपने आपको जुड़ा हुआ महसूस करते हैं अगले विकेंड फिर से मेरे पेच पर एक नहीं कहानी थैंक यू सो मुझ तिल ना बबाई